नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे ramgarh bandh. Ramgarh बांध जयपुर से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ जाने के लिए हम दिल्ली हाईवे का यूज कर सकते हैं। इस बांध का निर्माण जयपुर के महाराजा माधो सिंह जी द्वितीय ने करवाया था, जिससे कि जयपुर वासियों को भरपूर मात्रा में पानी मिल सके। रामगढ़ बांध को जयपुर की लाइफलाइन कहा जाता था। आप हमारे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम आपको यहाँ का पूरा व्यू दिखाएंगे कि यहाँ पर आज कैसी कंडीशन हो चुकी है। तो लीजिए, आज हम आपको लेकर आ चुके हैं ramgarh bandh. किसी ज़माने में ramgarh bandh एक बहुत ही प्यारा शानदार पिकनिक स्पॉट हुआ करता था, लेकिन आज इसकी कंडीशन ऐसी हो चुकी है कि यह एक वीरान और सुनसान हो चुका है। यहाँ पर एक हनुमान जी का मंदिर और एक भैरव जी का मंदिर है, जिसके कारण यहाँ पर सुबह शाम चहल पहल रहती है।
जहाँ तक नज़र जाती है वहाँ तक सिर्फ सूखा ही सूखा और जंगली पेड़ पौधे ही पेड़ पौधे नज़र आते हैं। किसी ज़माने में यह है रामगढ़ बांध बहुत ही प्यारा, बहुत ही शानदार पिकनिक स्पॉट हुआ करता था। आज चारों तरफ रामगढ़ बांध पूरा सूखा नज़र आता है। यह ramgarh bandh चारों तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ है, जिससे हम अरावली की पहाड़ियाँ कहते हैं। किसी ज़माने में यहाँ पर दूर दूर तक पानी ही पानी नज़र आता था, लेकिन आज यह कंडीशन हो चुकी है यहाँ की कि यहाँ एक बूंद पानी भी नहीं है। और इस बांध को बनाने में जो लागत लगी थी वो आज पूरी लागत मिट्टी में मिल चुकी है। और यहाँ पर जो उपकरण यूज आते हैं वो सारे जंग खा चुके हैं। यहीं से ही जयपुर के लिए पानी भेजा जाता था और जयपुर वासियों को पानी की किल्लत महसूस नहीं होती थी। ये जो पहाड़ियाँ हैं यही अरावली की पहाड़ियाँ हैं, जिनके बीचों बीच ramgarh bandh का निर्माण किया गया था, जिससे कि जयपुर को और ramgarh के लोगों को पानी मिल सके।
यह है ramgarh bandh का गेट। यहाँ पर टोटल मिला के 6 गेट हैं। जब पानी ज़्यादा होता था इन गेटों को खोल दिया जाता था, लेकिन आज इनकी स्थिति यह है, जो आपको ये पानी दिखाई दे रहा है बिल्कुल गंदा, जिसमें बदबू भी आती है। तो हम चलते हैं ramgarh bandh के एक छोर पे, जहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कुछ उपकरण जिससे कि जयपुर को पानी सप्लाई कैसे की जाती थी। आपको जो ये पाइप दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं पाइपों के जरिए जयपुर के लिए पानी की सप्लाई की जाती थी।
ramgarh bandh को देवभूमि भी कहा जाता है और साथ ही तपोभूमि भी कहा जाता है। यहाँ पर कई प्रकार के मंदिर स्थित हैं। काफ़ी संतों ने यहाँ तप किए। चारों तरफ पेड़ पौधे ही पेड़ पौधे हैं और आज भी इसका व्यू बहुत ही प्यारा है। बस कमी है तो सिर्फ बरसात की और पानी की। इसकी कमी के कारण ही आज ramgarh bandh पूरा सूख चुका है और इसका वजूद ख़त्म हो चुका है। इसीलिए मैंने इस वीडियो में एक था ramgarh bandh रखा, क्योंकि शायद अब कभी भी यह बांध पानी से नहीं भर पाएगा और यहाँ पर कभी चहल पहल होगी या नहीं होगी यह कोई कह नहीं सकता। बस ऊपर वाले से दुआ है, विनती है कि एक बार ऐसा चमत्कार हो कि ये ramgarh bandh वापस पानी से भरे और ये वापस एक बहुत अच्छा और बहुत ही प्यारा शानदार पिकनिक स्पॉट बन जाए। आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर लिखें। ऐसे ही वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।